नमस्कार दोस्तों, Exam Maths के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे एक बार फिर से मैं आप सभी का वेलकम करता हूं। दोस्तों, अपनी इस मॉक टेस्ट की सीरीज को आगे कंटिन्यू करेंगे और आज के इस लेक्चर में हम मॉक टेस्ट नंबर 26 को डिस्कस करेंगे। देखिए, हम 25 मॉक टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाके जरूर देखिए। मैं उसको आपके जैसे ही वीडियो खत्म होता है ना, लास्ट में आपको एंड स्क्रीन पर दिख जाएंगी ये प्लेलिस्ट, ठीक है, आप जाके जरूर देखिए। सीजीएल 2024 के लिए बहुत ही हेल्पफुल सीरीज है ये, ठीक है। बट ये लेक्चर्स देखने से पहले आप उस मॉक टेस्ट को पहले खुद अटेम्प्ट कीजिए, फिर आप लेक्चर देखिए, आपको कहाँ दिक्कत लगती है उसको आप रेक्टिफाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं और पहला क्वेश्चन लेते हैं। देखिए क्या कह रहा है, एक बुलेट को फायर किया जाता है एक राइफल से जिसकी एवरेज स्पीड है कितने की स्पीड पर, 2520 किलोमीटर पर आवर। देखिए किलोमीटर पर आवर में है। It hits the target after 0.2 seconds के बाद ये टारगेट को हिट करती है। तो कितनी कह रहा है, कितना डिस्टेंस है, ठीक है, कितनी डिस्टेंस इसने कवर करी, यानी how far the target is. तो देखते हैं भाई, हमें पता है दूरी बराबर होती है आपकी चाल गुना में समय। चाल कितनी है भाई, देखिए आपको निकालना है आंसर मीटर में, ठीक है। तो इस 2520 को पहले मीटर पर सेकंड में बदलिए। मीटर पर, पर सेकंड में बदलने के लिए आप पाँच बटे अठारह से गुना करेंगे, ठीक है, इनटू में समय कितना है भाई, 0.2 सेकंड है, तो दो बटे दस सेकंड है, तो कोई दिक्कत नहीं है, सेकंड में इसमें कोई चेंजिंग नहीं करनी है हमें, ठीक। अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। तो देखिए भाई आपकी एक जीरो से तो एक जीरो कट जाएगी, अठारह से काटिए, अठारह कम अठारह, अठारह चौक बहत्तर और पाँच दूनी दस गुना में चौदह, यानी कि 140 मीटर आपका आंसर होगा दोस्तों। देखिए कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है Priya and Babita together can finish a task in 20 days. देखिए प्रिया और बबीता दोनों मिलकर किसी टास्क को कितने दिन में कर रहे हैं, 20 डेज में। If Priya worked one fourth as efficiently as she usually does and Babita works twice as efficiently as she usually does, the work gets completed in 16 days. देखिए अगर मैं इस प्रिया की जो एफिशिएंसी है उसको P मान लेता हूं और जो बबीता है इसकी एफिशिएंसी को अगर मैं B मान लेता हूं, तो मेरे को पता है भाई P दोनों की एफिशिएंसी को अगर मैं ऐड करता हूं और टोटल वर्क से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये टोटल यानी कि जो नंबर ऑफ डेज है उससे मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मेरा टोटल वर्क आ जाएगा। तो ये टोटल वर्क आ गया, ठीक है जी। अब सेकंड केस में देखिए ये कह रहा है कि जितनी इसकी एफिशिएंसी थी जो प्रिया की, वो उस अपनी वन फोर्थ एफिशिएंसी से काम करती है, तो यानी पी बाई फोर से करेगी। अगर इसकी एफिशिएंसी पी थी तो इसके वन फोर्थ से करेगी, और बबीता करेगी पहले से ट्वाइस से, ठीक है। तो मैं कहूँगा ट्वाइस ऑफ बी। अब इनको कितना टाइम लग रहा है भाई, अब इनको टाइम लग रहा है कितना, चार दिन, यानी कि सोलह दिन, सॉरी, ठीक है, सोलह दिन, तो इन टू में सोलह हो जाएगा। अब ये दोनों टोटल वर्क है तो मैंने दोनों को इक्वेट कर दिया। अब इसको सिंप्लीफाई करिए भाई, चार पंजे बीस और चार चौक सोलह, गुना करिए, ये आएगा five B plus five P plus में फाइव बी।
बराबर, ये देखिए चार से चार कटेगा तो P plus में यहाँ चार दूनी आठ बी, ठीक। अब देखिए P को इधर ले आइए, फाइव बी को इधर ले जाइए तो पाँच में से एक जाएगा तो फोर पी, और यहाँ देखिए बी फाइव इधर जाएगा तो आठ में से पाँच जाएगा तो थ्री बी। तो यहाँ से P और B यानी प्रिया और बबीता की जो एफिशिएंसी का रेशियो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तीन बटे चार, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट करके रखिए। अब देखिए यहाँ से आप चाहे यहाँ पुट करिए चाहे यहाँ पुट करिए, आपका टोटल वर्क निकाल सकते हो, ठीक है। तो टोटल वर्क कितना आ जाएगा, देखिए टोटल वर्क आएगा आपका भाई चार और तीन सात गुना में बीस, ठीक है, यानी कि 140। अब कह रहा है how long would Babita take to finish the task is worked independently, अगर वो अकेली काम करती है तो भाई आपको करवाना है बबीता से, ठीक है। तो टोटल काम है 140 और बबीता की एफिशिएंसी कितनी है देखिए चार, तो चार की एफिशिएंसी से करवाना है, चार से कटेगा ये 35 बार, तो आंसर होगा आपका 35 डेज, यानी कि ऑप्शन सी आंसर होगा दोस्तों, ठीक। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है A can row six kilometre per hour in still water, तो मैं कह सकता हूं कि यानी कि speed of the boat in still water क्या होती है आपकी बी, बी की वैल्यू कितनी गिवन है आपको छह। कह रहा है when river is running, यानी कि स्पीड ऑफ द स्ट्रीम है, तो ये कितनी है भाई 1.2 किलोमीटर पर आवर में है, कोई दिक्कत नहीं है। It takes one hour to row a place and come back, भाई कितना ले रहा है एक घंटा। कह रहा how far is the place, यानी कि आपको डिस्टेंस निकालनी है तो आपको पता है डी अपॉन में एक साइड से जाएगी तो बी प्लस एस करना पड़ेगा आपको 7.2, और एक दूसरी साइड से यानी कि एक साइड से भाई डाउन स्ट्रीम होगी, एक साइड से अप स्ट्रीम होगी, तो ये करना पड़ेगा आपको बी माइनस एस, यानी कि छह में से ये जाएगा तो आपका 4.8 आएगा, ठीक है जी। देखिए और ये है वन के बराबर। अब आप एक काम करिए भाई, जब आप इन पॉइंट को हटाओगे तो ऊपर दस चला जाएगा, तो मैं दस डी ऊपर से कॉमन ले लेता हूं और नीचे बहत्तर और अड़तालीस बनेगा तो इसमें से मैं चौबीस कॉमन ले लेता हूं, ठीक है। तो ये बचेगा आपका चौबीस तीन बहत्तर एक बटे तीन, चौबीस दूनी अड़तालीस एक बटे दो बराबर वन। तो यहाँ से आपकी डी की वैल्यू जो निकल के आएगी वो कितनी आएगी, देखिए तीन और दो पाँच, पाँच बटे छः, ये इधर देखिए रा, राइट साइड में तो आपका चौबीस बटे में दस चला जाएगा बदल के, ठीक है। और ऐसे ही यहाँ पाँच बटे छः बनेगा, वो छः बटे पाँच बन जाएगा, ठीक। बस ये डी की वैल्यू आएगी, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो आप देखेंगे एक चीज नोटिस करेंगे, यहाँ से ये दस पंजे पचास है नीचे, तो मैं अगर ऊपर नीचे दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो नीचे सौ बन जाएगा, मैं दो के बाद पॉइंट लगा लूंगा, आप गुना कर लीजिए ऊपर छह दूनी बारह, बारह चौक अड़तालीस, यूनिट डिजिट आठ आएगा, जो कि एक ही ऑप्शन में ये पॉइंट है, तो ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। गुना कर सकते हो आप, छह दूनी बारह चौक अड़तालीस, चार बारह दूनी चौबीस, चार अट्ठाईस, और नीचे सौ था तो दो के बाद पॉइंट लगेगा तो टू पॉइंट एट एट आपका आंसर आएगा, ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
कह रहा है during which year was the difference between the production of company X and company Y is less than fifty thousand. देखिए ये आपका एक्स है, ये आपका वाई है, तो इनके बीच में डिफरेंस 50 से कम किसमें है, क्योंकि ये सारा डाटा आपको थाउजेंड में गिवन है, ठीक है। तो आप यहां देखोगे तो भाई तिरासी में से अगर आप सतहत्तर घटाओगे, एक सौ तिरासी में से सतहत्तर, तो ये एक सौ चार के आसपास बचेगा, एक सौ छह के आसपास, तो ये तो है नहीं, यानी कि दो हज़ार एक है नहीं। देखिए पहले दो हज़ार पाँच चेक करिए आप, दो हज़ार पाँच आपका कहाँ है, ये रहा। अगर एक सौ सैंतीस में से आप सड़सठ घटाओगे, ठीक है, तो सात में सात जाएगा तो जीरो, तेरह में से छः जाएगा तो सात, सत्तर बचेगा, तो ये पचास से कम नहीं है। और अगर आप दो हज़ार दो देखोगे, दो हज़ार दो देखिए ये रहा, तो आपका आठ में से एक जाएगा तो सात, तेरह में से आठ जाएगा तो पाँच, ये सत्तावन है, तो आपका ये भी नहीं है। अगर आप दो हज़ार चार चेक करोगे तो एक सौ सैंतालीस में से एक सौ दो जाएगा तो आपका बचता है पैंतालीस, ये आपका लेस देन फिफ्टी है, ठीक है, ये आपका लेस देन फिफ्टी है, तो आपका आंसर होगा दो हज़ार चार वाला, यानी कि ऑप्शन सी आंसर होगा। अगले को चेक करने की जरूरत है ही नहीं। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है दो डीलर्स हैं ए और B, selling the same model of laptop, mark them at the same price, ठीक है। A gives successive discounts of छह परसेंट एंड चौबीस परसेंट। अगर मैं एक ही बात करता हूं तो ये दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रहा है, दे रहा है कितना, चौबीस और छह कितना हो जाएगा आपका तीस, माइनस में मैं सक्सेसिव लगा रहा हूं इसका इक्विवेलेंट रेशियो निकालने के लिए, ठीक है। तो चौबीस छक्के एक सौ चवालीस यानी कि वन पॉइंट फोर फोर ये बनेगा आपका, ठीक है। तो तीस में से एक गया तो उनतीस और अट्ठाईस पॉइंट छप्पन बनेगा आपका, अट्ठाईस पॉइंट छप्पन परसेंट। अगर मैं बी की बात करता हूं तो देखिए बी क्या कह रहा है, बी कितना दे रहा है, and B gives successive discounts of सत्रह परसेंट एंड तेरह परसेंट, तो इनका सक्सेसिव कितना बनेगा भाई सत्रह और तेरह तीस, माइनस गुना करिए सत्रह तीन इक्यावन पाँच, सत्रह एक सत्रह और पाँच बाईस, टू पॉइंट टू वन, तो तीस में से दो जाएगा तो अट्ठाईस, तो यानी कि सत्ताईस पॉइंट सेवन नाइन परसेंट बनेगा ये। कह रहा है, पूछा क्या है आपसे, from whom is it more profitable to purchase the laptop. तो देखिए भाई लैपटॉप को परचेज करना किससे आसान रहेगा हमारे लिए, किससे प्रॉफिटेबल रहेगा, किससे फायदेमंद रहेगा, जो हमें ज़्यादा डिस्काउंट दे रहा होगा। ज़्यादा डिस्काउंट कौन दे रहा है, अट्ठाईस पॉइंट छप्पन। ये भाई अगर हम ये ज़्यादा डिस्काउंट दे रहा है तो हमें कम पैसे पे करने पड़ेंगे, तो यानी कि आपका आंसर होगा ऑन ए वाला, तो फ्रॉम ए, ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है सात साल पहले फादर और सन की जो एज का रेशियो था वो फोर रेशियो वन था। भाई मान लेते हैं प्रेजेंट में फादर और सन की एज ये है प्रेजेंट में, एट प्रेजेंट। कह रहा है सात साल पहले इनका जो एज का रेशियो था वो फोर रेशियो वन था। अब कह रहा है सात साल फ्रॉम हेंस, यानी कि सात साल बाद, seven years hence from now, अब से सात साल बाद ratio of their ages will be two ratio one, तो ये बनेगा भाई आपका टू रेशियो वन। आप मुझे बताइए, चाहे आप दस साल पहले की बात करिए, चाहे आप पंद्रह साल बाद की बात करिए, जो एज का डिफरेंस है वो तो सेम होना चाहिए। यहाँ देखिए तीन है और यहाँ देखेंगे तो दो और एक का गैप एक है, तो इसका बराबर करने के लिए यहाँ जो तीन है उसको इससे इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए उस गैप से, तो ये बन जाएगा तीन दूनी छः।
और ये बनेगा तीन एकम तीन। अब आप देखिए आपके रियल डाटा ये है कि भाई आपकी जो वैल्यू है वो चार से कितनी हो गई एज फादर की छः, या फिर यहाँ देख सकते हो एक से तीन हो गई, यानी कि कितने का एडिशन हुआ है दो का। और यहाँ देखोगे सात और सात चौदह का डिफरेंस है, ठीक है, तो ये कितना हुआ है आपका चौदह। तो मैं कहूँगा दो की वैल्यू कितनी गिवन है आपको चौदह, दो की वैल्यू गिवन है चौदह, तो कितने गुना है सात गुना, ठीक है। तो इनकी प्रेजेंट अगर यहाँ देखिए, चाहे यहाँ की एज निकाल लीजिए चाहे यहाँ निकाल लीजिए, एक ही बात है, ठीक है। तो यहाँ देखेंगे तो सात छिंग बयालीस फादर की और सात तिया इक्कीस उसके सन की। ये कब है, ये सात साल बाद की एजेज हैं दोस्तों, ठीक है। आपको तो प्रेजेंट की निकालनी है, तो पहले पूछा क्या है पहले ये देखते हैं, what is the ratio of their present ages. तो भाई अगर बयालीस में से सात घटा देते हैं, यहाँ से सात घटा के, तो ये बनेगा आपके फादर की प्रेजेंट एज पैंतीस, और ये बनेगा इक्कीस में से सात घटाएंगे तो ये बनेगा आपका चौदह। आपसे पूछा है इनका रेशियो, तो फादर और सन की एज का रेशियो पूछा है एट प्रेजेंट, तो ये बनेगा भाई पैंतीस और चौदह, तो इनका रेशियो लेंगे तो पाँच सत्ते सात से काट लीजिए, सात पंजे पैंतीस, सात दूनी चौदह, ठीक है। फाइव रेशियो टू आपका आंसर आएगा दोस्तों, ऑप्शन सी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है a boat can travel with speed of तेरह kilometre per hour in still water, तो यानी speed of the boat in still water क्या होती है आपकी बी, और ये कितनी गिवन है आपको तेरह है। कह रहा है if the speed of the stream is four kilometre per hour, speed of the stream कितनी है भाई फोर किलोमीटर पर आवर। कह रहा है find the time taken by the boat to go अड़सठ किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, तो भाई अड़सठ किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में जाएगी तो ये आपकी डिस्टेंस है, और डाउन स्ट्रीम होती है आपकी V plus S, V plus S यानी तेरह और चार सत्रह, तो आपका आंसर आ जाएगा, ये टाइम आ जाएगा सत्रह चौका अड़सठ यानी कि चार घंटे, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए आपको P की वैल्यू गिवन है ये, Q की वैल्यू गिवन है ये, आपसे पूछा है ये, तो अगर आप इसको थोड़ा सॉल्व करोगे तो ये क्रॉस में मल्टीप्लाई करोगे तो P क्यूब प्लस में Q क्यूब अपॉन में बनेगा P क्यूब, ठीक है, ये पूछा है अल्टीमेटली आपको। अगर आप यहां से P निकालते हो, ठीक है, P निकालते हो तो भाई रेशनलाइजेशन करोगे तो ऊपर बनेगा root three minus root two का होल स्क्वायर, अपॉन में नीचे बनेगा वन, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सॉल्व भी कर देता हूं, तो ये ऊपर तो बनेगा root three minus root two का होल स्क्वायर और अपॉन में नीचे बनेगा a plus b into a minus b, यानी तीन में से दो जाएगा तो वन। इसको आप सॉल्व करेंगे तो तीन और दो पाँच, भाई ए की दो प्लस बी की दो तो तीन और दो पाँच बन जाएगा, माइनस में टू रूट सिक्स, ठीक है। और क्यू सिमिलरली आपका यहाँ माइनस आया तो प्लस आ जाएगा फाइव प्लस में टू रूट सिक्स, ठीक है। भाई यहाँ ऊपर प्लस है यहाँ माइनस है तो ये ऊपर जाके प्लस करेंगे तो आपका पाँच प्लस में टू रूट सिक्स आएगा, ठीक है। अगर आप यहाँ से p प्लस में q निकालते हो तो भाई ये प्लस माइनस के आपस में कट जाएंगे तो कितना आ जाएगा दस। अगर आप PQ निकालते हो, अगर आप PQ निकालते हो तो क्या बनेगा भाई a minus b into a plus b, इसका स्क्वायर करेंगे तो आपका पच्चीस बनेगा और इसका स्क्वायर करेंगे तो दो दून चार छक्के चौबीस, तो इनका डिफरेंस कितना आ जाएगा पच्चीस और चौबीस का वन, ठीक है। मैं उम्मीद करूंगा इतनी चीजें आप मुंह जबानी समझ पाएंगे। तो आपसे पूछा है पी क्यूब।
प्लस में क्यू क्यूब। तो आप इसका देखिए P cube plus Q cube क्या होता है, पी प्लस क्यू का होल क्यूब, यानी कि 10 का क्यूब कितना हो जाएगा 1000 माइनस में three P Q, P Q की वैल्यू वन है, इंटू में पी प्लस क्यू यानी कि 10 है। ये चीजें आपको मुंह जवानी करनी पड़ेंगी। 1000 में से 30 जाएगा तो 970 आंसर आएगा। दोस्तों आपको आधी चीजें दिमाग में करनी पड़ेंगी तभी आप पेपर टाइमली कर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है alloy A contains 40% copper and rest is tin, ठीक है। अलॉय बी है जिसमें 74% कॉपर है और 10% टिन है और बाकी इंप्योरिटीज हैं। तो भाई एक अलॉय ए है और एक अलॉय बी है, ठीक है जी। कह रहा है in which ratio both alloys are mixed so that in in the new mixture the percentage of the tin, यहाँ देखिए टिन की बात कर रहा है जो कंबाइंड दे रखा है 25% है, तो यहाँ टोटल जो टिन की परसेंटेज है वो 25% है, ठीक, ये 25 है। अब आप देखिए, आप मुझे एक चीज बताइए भाई, आपको काम करना है टिन पर, तो पहले वाले अलॉय में बाकी चीजें कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं है, पहले वाले अलॉय में अगर 40% कॉपर है और कुछ नहीं है बाकी टिन है, ठीक है, तो टिन कितना बचा 60%, तो मैं कहूंगा ये 60 है। दूसरे वाले अलॉय बी में 74% कॉपर है, 10% टिन है, बाकी कुछ भी हो, टिन से मतलब है मुझे तो ये 10% है, ठीक है। तो रेशियो पूछा है आपसे, तो भाई 60 में से 25 जाएगा तो ये आएगा आपका 35 रेशियो, 25 में से 10 जाएगा तो ये आएगा आपका 15। इनको आप सिंप्लीफाई कर लीजिए तो कितना आ जाएगा देखिए आपका बनेगा पाँच तिया पंद्रह और पाँच सत्ते पैंतीस, आंसर आएगा आपका थ्री रेशियो सेवन। ठीक है दोस्तों, आंसर होगा आपका ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है average weight of two cylinders A and B is five kilogram more. ये देखिए एवरेज है, ये ध्यान रखिए, ये फाइव किलोग्राम है, ये एवरेज है दो का, ठीक है। And then the average weight of the cylinders B and C. तो मैं कहूंगा कि अगर मैं इनके दोनों के बीच में ए प्लस बी डिफरेंस लेता हूं, क्योंकि ये डिफरेंस ही तो है अल्टीमेटली, भाई ये ज्यादा है, ए प्लस बी का बी प्लस सी से ज्यादा है, तो मैं बी प्लस सी से अगर इनका डिफरेंस लूं तो इनका ये सम का डिफरेंस आ जाएगा, तो पांच और पांच दस बनेगा, ठीक है। तो आप यहां से जब सिंप्लीफाई करोगे तो आपका बी से बी कटेगा, तो आपका ए माइनस सी कितना निकल के आएगा दस, ठीक है जी। कह रहा है if the average weight of all the three cylinders is चालीस, तो यहां से A plus B plus C तीनों सिलेंडर्स का अगर मैं सम निकालूं तो चालीस के एक सौ बीस बनेगा, ठीक है जी। कह रहा है the weight of B is thirty K G, आपसे पूछा है वेट ऑफ सी। देखिए भाई आपको बी का वेट गिवन है कितना थर्टी, तो यहाँ से ए प्लस सी का वेट कितना आ जाएगा, तो आप कहेंगे 120 में से 30 घटा दीजिए 90 आएगा। तो मैं कहूंगा कि भाई ए प्लस सी आपको आपका निकल के आया 90। आपसे पूछा है सी का वेट, तो भाई अगर आपसे आपको पता होना चाहिए कि अगर ए प्लस बी और ए माइनस बी बी है तो माइनस वाला अगर आपसे पूछा है तो सी की वैल्यू होगी दोनों का डिफरेंस का आधा, तो 90 में से 10 जाएगा तो 80, 80 का आधा 40, आंसर होगा आपका 40, यानी कि ऑप्शन बी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं।
कह रहा what is the value of the expression, यहां देखिए one plus y, one plus y square, one plus y four, y eight और यहां वन माइनस वाई देखिए आपको आपका काम हो जाएगा। अगर ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी करोगे तो ये क्या बनेगा, वन माइनस में वाई स्क्वायर, और वन माइनस वाई स्क्वायर देखिए ये बनेगा आपका वन माइनस में वाई स्क्वायर इंटू में वन प्लस में वाई स्क्वायर, ठीक है, और बाकी टर्म। और यहां देखोगे, देखिए अब मैं लिख ही देता हूं एक बार, तो वन प्लस में वाई फोर इंटू में वन प्लस में वाई एट। अब आप देखिए अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे आपका a minus b into a plus b, यानी वन माइनस में वाई फोर, ठीक है, ये वाई फोर इसके साथ क्या बनाएगा वन माइनस में वाई एट, और ये इसके साथ मिलके क्या बनाएगा वन माइनस में वाई सिक्सटीन। मैं बाकी चीजें लिखा नहीं हूं, मैं केवल जो मेरे को काम करना है उसी पे मैं काम कर रहा हूं, तो यानी कि one minus y sixteen answer होगा ऑप्शन ए। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। देखिए आपसे पूछा है what was the ratio of the number of the overweight women in 2018। तो देखेंगे आप 2018 में आपकी ओवरवेट विमेन कितनी है, ठीक है, तो ये रहा आपका 2018, ये मैन वुमेन चिल्ड्रन की टोटल वैल्यू और ये परसेंटेज है ओवरवेट की, ठीक है। तो यहाँ मैं 2018 में ये 25% है, तो मैं कहूँगा भाई इसमें मेरे को विमेन देखेंगे तो कितनी है भाई तीस हजार, तीस हजार का पच्चीस परसेंट यानी कि एक चौथाई, तो आधा हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह का आधा होगा साढ़े सात हजार, ठीक है, तो यानी कि पचहत्तर सौ रेशियो। दूसरे केस में क्या कह रहा है, दूसरे केस में आप ध्यान से देखेंगे तो बोल रहा है आपसे टू दी किसके साथ, the number of the overweight man in 2020। तो ये रहा आपका 2020 और ये रहे आपके मैन, ठीक है, 2020 में मैन कह रहा है ना, 2020 में मैन ओवरवेट मैन, और देखिए पैंतीस हजार का मैन ओवरवेट में कितने हैं भाई बारह परसेंट, तो आपको अल्टीमेटली पैंतीस हजार का बारह परसेंट निकालोगे तो क्या बनेगा भाई, दो जीरो कट जाएंगे आपके एक परसेंट से, तो तीन सौ पचास इंटू में बारह, तीन सौ पचास इंटू में बारह, बस इसका आप रेशियो निकाल लीजिए तो कितना बन जाएगा देखिए भाई आपकी एक जीरो से तो एक जीरो जाएगी, ठीक है, पाँच से काटेंगे सात बार, पाँच से काटेंगे तो पंद्रह पंजे पचहत्तर होता है, और तीन से काटिए तीन चौक बारह, तीन से काटेंगे तो आपका पचास तिया डेढ़ सौ होता है, फिर दो से काट लीजिए दो बार और दो से काटेंगे पच्चीस बार, तो पच्चीस रेशियो सात दूनी चौदह, आंसर होगा आपका पच्चीस रेशियो चौदह। देख लीजिए कौन से ऑप्शन में है, पच्चीस रेशियो चौदह, ऑप्शन डी आंसर है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, कह रहा the income of A and B are in the ratio three ratio two. भाई ए और बी है, इनके इनकम का रेशियो है कितना, थ्री रेशियो टू। मैं इसकी डायरेक्ट ट्रिक बताता हूं आपको। और कह रहा एक्सपेंडिचर, भाई ये इनकम का रेशियो गिवन है आपको, एक्सपेंडिचर का रेशियो गिवन है फाइव रेशियो थ्री, ठीक है जी। और कह रहा है प्रत्येक की जो सेविंग है वो दो सौ रुपये है, तो यहाँ सेविंग आपको टोटल वैल्यू में गिवन है, कितनी कितनी है भाई, दो सौ, दो सौ। ध्यान से समझेंगे, इसकी भी दो सौ है, इसकी भी दो सौ है, तो आप करेंगे क्या, इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई करके गैप लीजिए, कितना बनेगा, तीन तीन नौ, पाँच दूनी दस, डिफरेंस लेना है केवल, ठीक है, ज़्यादा में से कम घटाना है तो एक की वैल्यू। यहाँ देखिए भाई, यहाँ नीचे दो सौ, इनका आप क्रॉस करेंगे, अब नीचे दो सौ है तो इनका गैप ही ले लीजिए, पाँच और पाँच में से नहीं, एक कम करनी है, पाँच दूनी दस और दो तीन छः, डिफरेंस कितना आया चार सौ। नहीं तो आप ऐसे कर सकते थे भाई, पाँच में से तीन गए तो दो, फिर दो में दो सौ मल्टीप्लाई करिए चार सौ, एक की वैल्यू चार सौ है तो आपसे पूछा क्या what is the income of A, तो यहाँ से ए की भाई तीन की वैल्यू भी कितनी होगी, चार सौ गुना चार सौ यानी कि बारह सौ, आंसर होगा आपका बारह सौ यानी कि ऑप्शन सी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। There are two taps in a tank, ठीक है, the first one fills the tank and with water and the second one removes the water from the tank, ठीक है जी। The tank is filled in four hours when only first tap, यानी कि जब भरने वाला खोला जाता है तो कितना समय लेता है, चार घंटे। और कह रहा है and twelve hours when both the taps are open, यानी कि जब दोनों को खोला जाता है तो कितना लगता है, बारह, मैंने ये माइनस में ले लिया, ठीक है। ए माइनस बी कर सकते हो आप, ये बारह ही रहेगा वैसे तो, पर आप एक काम करिए इसको ए माइनस बी ले लीजिए क्योंकि बी है वो खाली करने वाला है, ठीक है। मैंने टोटल वर्क मान लिया बारह है, ठीक है जी। अब देखिए इनकी एफिशिएंसी देखते हैं तो एक ही एफिशिएंसी आएगी चार तीन बारह तीन, और यहाँ बारह एकम बारह, दोनों की आएगी एक। अगर एक ही यहाँ तीन है तो आप मुझे बता सकते हैं तीन में से मैं क्या घटाऊं कि टोटल एक आ जाए, तो आप कहेंगे बी की दो है, ठीक है जी। कह रहा how long does it take to empty the full tank when the second tap is open, तो भाई आपको बी से खाली करवाना है क्योंकि ये तो खाली करने वाला ही है। टोटल काम कितना है बारह, और बी की एफिशिएंसी कितनी है, तो आप कहेंगे सर बी की एफिशिएंसी है यहाँ देखिए दो, तो दो की एफिशिएंसी से खाली करवाना है, दो छिक्के बारह है, आंसर होगा आपका छः घंटे, यानी कि ऑप्शन सी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है the age of two male students is twenty years and twenty four years, तो एक तो बड़ा वाला है एक छोटा वाला है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ छोटा और ये लिख देता हूँ बड़ा, ठीक है। छोटे वाले की एज है बीस और बड़े वाले की है कितनी, चौबीस साल, ठीक है जी। कह रहा है एल्डर वन यानी कि जो बड़ा वाला है is replaced by a female student, यहाँ देखिए अगर बड़ा वाला एक महिला छात्र से द्वारा प्रतिस्थापित किया गया जो छोटी उम्र का आधा है, तो देखिए भाई जो बड़ा वाला है इसको रिप्लेस किया गया है किससे, भाई एक फीमेल स्टूडेंट से, क्योंकि ये तो दोनों मेल मेल थे, फीमेल स्टूडेंट है जिसकी एज इस छोटे वाले से आधी है, तो यानी कि इसकी आधी दस है। तो अब क्या बोल रहा है आपसे, देखते हैं। कह रहा है तो नया औसत आयु ज्ञात कीजिए, कह रहा है then find the new average. अब आप देखिए इन दोनों की आपको एवरेज लेनी है, तो बीस और दस तीस, तीस का आधा कितना हो जाएगा पंद्रह, इन दोनों की एवरेज। ठीक है दोस्तों, आंसर होगा आपका फिफ्टीन ईयर्स, ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं।
कह रहा the average marks of five students in a subject is 68, ठीक है जी। By how much will the average be increased if the marks of one student wrongly entered taken as 65 instead of 85। देखिए लेने थे आपको कितने, 85, ले लिए गलती से कितने, 65, और ये कितने हैं भाई टोटल 5, इनको 5 में बांट दीजिए तो इतना फर्क पड़ेगा भाई। 80 में से 65 जाएगा तो 15 बटे में ये प्लस का 15 आएगा बटे में 5, तो यानी कि प्लस 3 बढ़ जाएंगे। तो यही पूछ रहा है कितने बढ़ जाएंगे, तो यानी कि ऑप्शन सी आपका आंसर होगा 3। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कह रहा है a pole on the ground leans 60 degree with the vertical, ठीक है। देखिए वर्टिकल के साथ में ध्यान रखिए, एक एक चीज को आप ध्यान से पढ़ेंगे तभी आप क्वेश्चन कर पाएंगे। भाई ये वर्टिकल है, ठीक है। अब कह रहा है जो पोल है इसके साथ में 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, तो मान लेता भाई ये पोल वर्टिकल के साथ में 60 डिग्री का एंगल बना रहा है, ठीक है। तो मैं कहूंगा कि ये वाला एंगल 60 डिग्री है, ठीक है। ध्यान से समझते चलेंगे। कह रहा है at a point x metre away from the base of the pole on the ground two halves of the pole subtend the same angle. देखिए भाई पहली चीज तो ये है कि यहां से x मीटर की दूरी पर कोई पॉइंट है, ठीक है, तो बना लेते हैं भाई। तो ये कितना है x मीटर, ठीक है। अब कह रहा है देखिए two halves of the pole subtend the same angle, अगर मैं इस पोल के दो हाफ कर देता हूं यानी कि दो बराबर भागों में इसको मैं बांटूंगा, ठीक है। अब कह रहा है ये बराबर एंगल बनाते हैं दोनों इस पॉइंट के साथ में, ठीक। तो तो देखिए भाई ये बराबर एंगल बना रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि ये दो बराबर हाफ्स इसके साथ में दो बराबर एंगल बना रहे हैं, ठीक है। यानी कि ये एंगल और ये एंगल बराबर है दोनों, ठीक है। तो मैं क्या कह सकता हूं कि ये एंगल बाइसेक्टर है, ठीक है, यहां से इस पॉइंट पर, ठीक है जी। अगर ये क्योंकि दोनों दोस्तों ये इसके मिड पॉइंट पर जाके मिल रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर ये बाइसेक्टर है मिड पॉइंट पर जाके मिल रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये 90 डिग्री है। भाई ये मिड पॉइंट पर जाके भी मिल रहा है और एंगल बाइसेक्टर भी है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये 90 डिग्री है, ठीक है। अब देखिए अगर ये भी पूरा आपका 90 डिग्री है जिसमें से ये 60 है, तो ये वाला एंगल कितने का बचेगा, ध्यान से समझेंगे, तो ये वाला एंगल कितने का बचेगा आपका, आप कहेंगे सर 30 डिग्री का। अब आप मुझे बता सकते हैं अगर ये 30 है ये 90 है तो ये वाला एंगल कितने का बचा, 60 का, तो ये 60 का, तो ये भी आपका 60 का, ठीक है। अब क्योंकि देखिए आपसे पूछा क्या है, if the pole and the point are in the same vertical plane, ठीक है, then what is the length of the pole, इस पोल की लेंथ बतानी है, क्योंकि ये मिड पॉइंट है इसका, तो आप इसको निकाल लोगे तो आपका उतना ही ये रहेगा, उसका डबल कर देंगे, तो अल्टीमेटली मैं इसको निकालता हूं, ठीक है। अब आप देखिए, आप यहां से अगर ध्यान से देखोगे इस ट्रायंगल को अगर मैं अलग आपको अलग बना के समझाऊं, ठीक है, तो आप इस तरीके से समझ सकते हो।
ठीक है। अब देखिए ये वाला एंगल आपका 30 डिग्री, ये वाला एंगल आपका 90 डिग्री, ये वाला एंगल आपका 60 डिग्री। आपसे पूछा है ये, और ये वाली लेंथ है आपकी x, ठीक है दोस्तों। अब आप ध्यान से समझेंगे तो देखिए 30 के सामने 1, 60 के सामने रूट थ्री, ठीक है, 30 के सामने 1, 60 के सामने, 30 के सामने 1, 60 के सामने रूट थ्री, ठीक है, और 90 के सामने क्या होगा भाई, देखिए 30 के सामने 1, 60 के सामने रूट थ्री, ठीक है, और तो यहाँ क्या होगा, आप कहेंगे सर 2, भाई इन दोनों का स्क्वायर करके अंडर रूट लेंगे तो 2 बनेगा। अब यहाँ देखिए 2 की वैल्यू आपको x गिवन है, 2 की वैल्यू x है तो 1 की वैल्यू कितनी होगी, आप कहेंगे x by two. तो यहाँ रूट थ्री की वैल्यू निकालनी है आपको, अल्टीमेटली आपका तो एम यही है, तो रूट थ्री की वैल्यू कितनी बनेगी, आप कहेंगे sir x by root root three x by two, root three x by two. अब आपको ये टोटल लेंथ निकालनी है यहाँ से यहाँ तक पोल की लेंथ, तो ये भाई क्या बनेगी, इसका डबल, तो आप कहेंगे सर इसकी जो लेंथ आएगी निकल के वो आएगी root three x by two का डबल, यानी कि दो से दो कट जाएगा, आंसर होगा आपका रूट थ्री एक्स। मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं दोस्तों, ठीक है, आंसर होगा आपका रूट थ्री एक्स मीटर्स, यानी कि ऑप्शन बी। मैं उम्मीद करूंगा कि आप क्वेश्चन को समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। कह रहा A B C enter into a partnership, भाई तीन पार्टनर्स हैं ए बी और सी, ठीक है जी। कह रहा ए ने इन्वेस्ट किए 25 लाख रुपए शुरुआत में और उसने 10 लाख रुपए ऐड कर दिए एक साल बाद। बी ने इन्वेस्ट करे इनिशियली शुरुआत में 35 लाख और उसने फिर दो साल बाद 10 लाख रुपए निकाल लिए, और सी ने 30 लाख रुपए इन्वेस्ट किए। देखिए तो टोटल टाइम कितना है वो तो हमें बताया नहीं। कह रहा what fraction of C profit will get after three years, यानी कि टोटल तीन साल का टाइम है, ठीक है। तो देखिए भाई जब एक साल का टाइम होता है तो मंथ में लेते हैं और वो डाटा भी मंथ में गिवन होता है। अब यहाँ तीन साल की बात है तो पूरे साल में ही लेंगे। तो यहाँ ए ने 25 लाख रुपए इन्वेस्ट किए हैं पहले और फिर 10 लाख रुपए एक साल बाद। तो मैं कहूँगा एक साल तक तो इसने 25, भाई 25 इसने एक साल तक डाले हैं प्लस में, उसके बाद इसने 10 और ऐड कर दिए तो कितने हो गए 35, और फिर टोटल टाइम तीन साल है तो अगले दो साल के लिए, ठीक है जी। अगर मैं बी की बात करता हूं तो शुरुआत में इसने डाले हैं 35, ठीक है, और दो साल बाद इसने 10 लाख रुपए निकाल लिए, इसका मतलब दो साल तक तो यही रहे, उसके बाद इसने 10 लाख निकाल लिए 35 में से, तो बचे कितने आपके 25 और अगले एक साल के लिए टोटल तीन साल हो गया टाइम। और सी ने तो कोई विड्रॉ या डाले ही नहीं है, तो इसका मतलब इसके 30 लाख रुपए पूरे तीन साल के लिए रहे हैं, ठीक है दोस्तों। अब इनका प्रॉफिट का रेशियो आ जाएगा, यहाँ देखिए भाई 25 और 35 दूनी 70 कितना हो गया 95, और यहाँ देखिए कितना हो गया 35 दूनी 70 और 25 95, यहाँ देखेंगे तो 30 तिया कितना हो गया 90। अगर आप इनका रेशियो ले लेते हो तो देखिए कितना बन जाएगा भाई, ये बनेगा 19 बार 5 से, ये बनेगा 19 बार 5 से, ये बनेगा आपका 18 बार 5 से, ठीक है। पूछा क्या है आपसे, सी का फ्रैक्शन पूछा है, तो सी का फ्रैक्शन कितना है आप देख लीजिए भाई, सी का फ्रैक्शन है 18।
आउट ऑफ कितना, देखिए उन्नीस दूनी अड़तीस, अड़तीस और अठारह छप्पन, आउट ऑफ फिफ्टी सिक्स। तो आप इसको सॉल्व कर लेंगे, कितना बन जाएगा भाई आपका, दो से काट लीजिए नौ बार और दो से काटेंगे तो अट्ठाईस बार। अब आगे कट नहीं रहा तो नौ बटे अट्ठाईस आपका आंसर होगा, ऑप्शन सी। मैं उम्मीद करूंगा दोस्तों कि आप कॉन्सेप्ट समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है ए सम ऑफ रुपये चार हजार is lent in lent out in two parts. कह रहा है पहले वाला सिंपल इंटरेस्ट आठ परसेंट पर, दूसरा वाला सिंपल इंटरेस्ट पर ही है दस परसेंट के हिसाब से। और कह रहा है if the annual interest is तीन सौ बावन, तो यहाँ रुपीज में गिवन है तो मेरे को तीन सौ बावन का परसेंटेज निकालना है। तो ये चालीस हज़ार पर कितना बनेगा और दो जीरो कट जाएंगे, गुना सौ करेंगे तो मैं चालीस रख रहा हूँ डायरेक्ट, ठीक है। अब आप देखिए ये बन जाएगा आपका आठ से काटिए आपका, नहीं तो देखिए एक के बाद पॉइंट लगा लेंगे, चार से काटिए नीचे दस और चार से काटेंगे चार अट्ठे बत्तीस, ठीक है, और चार अट्ठे बत्तीस, तो ये आया आपका एट पॉइंट एट, ठीक है दोस्तों। अगर मैं इनका रेशो लेता हूँ तो भाई दस में से आठ जाएगा तो ये कितना बचेगा वन पॉइंट टू और ये कितना बचेगा आपका पॉइंट एट, ठीक है। पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा तो इनका रेशो कितना आ जाएगा भाई चार तिया बारह और चार दूनी आठ। अब यहाँ देखिए टोटल पाँच, पाँच की वैल्यू आपको गिवन है कितनी भाई, टोटल कितना है प्रिंसिपल चार हज़ार, चार हज़ार कितने गुना है पाँच अट्ठे चालीस, आठ सौ गुना, ठीक है। तो आपसे पूछा है then sum lent at eight percent, तो यानी एट परसेंट पर तो ये तीन है, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा भाई आठ सौ गुना, ठीक है, आठ दिया चौबीस सौ आपका आंसर होगा दोस्तों। कौन सा ऑप्शन है देखिए चौबीस सौ, ऑप्शन सी आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। कह रहा देखिए कॉस थीटा आपको साइन स्क्वायर थीटा गिवन है, आपसे पूछे A sine four theta plus में B sine eight theta plus में सी साइन सिक्स थीटा बराबर वन, ठीक है, इसकी वैल्यू भी वन गिवन है, आपको पूछा क्या है A plus B minus C की वैल्यू पूछी है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए भाई साइन स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हो, वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा, तो मैं लिखूंगा कॉस थीटा बराबर वन माइनस में कॉस स्क्वायर थीटा। अब कॉस स्क्वायर थीटा को इधर ले आइए, ठीक है, तो बनेगा आपका कॉस थीटा प्लस में कॉस स्क्वायर थीटा बराबर वन। अब आप एक काम करिए, इसका होल स्क्वायर कर दीजिए दोनों साइड, क्या बनेगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में कॉस फोर थीटा बराबर कितना बनेगा आपका वन। अब आप ध्यान से देखेंगे तो भाई कॉस आपका cos theta sine square theta के बराबर है, ठीक है, तो आपका कॉस स्क्वायर थीटा अगर मैं इसमें दोनों तरफ स्क्वायर करता हूं तो कॉस स्क्वायर थीटा आपका साइन फोर थीटा के बराबर बनेगा, ठीक है। तो देखिए भाई आपसे ये वाली वैल्यू जो गिवन है इसमें पुट करिए ये वाली वैल्यू, ठीक है, तो साइन फोर थीटा भाई जो कॉस है वो साइन का हाफ पावर है, ठीक है, तो इसका हाफ पावर बनेगा कॉस में, मैं इसको लिखूंगा तो ये कितना बनेगा आपका A A cos square theta plus में बी, भाई ये हाफ पावर में कॉस बनेगा तो यानी कि कॉस फोर थीटा प्लस में अच्छा आपका इसमें देखिए एक चीज़ और, यहाँ आपने होल स्क्वायर किया है तो ए की दो प्लस बी की दो प्लस में टू ए बी और आएगा, तो प्लस में टू कॉस क्यूब थीटा और बनेगा बराबर वन, ठीक है। अब यहाँ देखिए आपको जो डाटा गिवन है आपका प्लस में सी साइन सिक्स थीटा, तो ये कॉस में बनेगा इसकी हाफ पावर साइन की, तो यानी कि टू कॉस क्यूब थीटा बराबर वन। अब आप इनको इक्वेट कर दीजिए। अब आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ कितना है भाई वन, तो यहाँ से ए की वैल्यू वन है, यहाँ कितना है वन, वन है, बी की वैल्यू कितनी है वन, और यहाँ देखिए आपकी ये आपका सी है, ठीक है, तो सी की वैल्यू कितनी है दो, तो यहाँ पुट करिए जो आपसे पूछा है, ए की वैल्यू कितनी है वन, बी की वैल्यू वन और सी की वैल्यू दो, तो आंसर आएगा आपका जीरो। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी आपका आंसर होगा। अच्छा क्वेश्चन था, आप स्टार्ट मार्क कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। कह रहा है रोहन बोरोज रुपये तेईस हजार at ten percent compound interest at the end of each year he pays रुपये पेज बैक रुपये पांच हजार। ठीक है, how much amount should he pay at the end of the third year to clear his debt. देखिए भाई उसने शुरुआत में पैसे कितने लिए थे तेईस हजार, ठीक है जी। अब देखिए पहली साल के अंत में इसका दस परसेंट बनेगा, ठीक है, तो इसका दस परसेंट कितना बनेगा भाई तेईस सौ, ठीक है, तो कितना पैसा बन गया टोटल, तो ये बन गया आपका एक साल बाद तेईस और दो पच्चीस हज़ार तीन सौ, ठीक है। अब इसने पहले साल के अंत में भाई जो पैसे देने थे वो दे दिए होंगे, कितने देने थे पाँच हज़ार, पाँच हज़ार पे कर रहा है ना प्रति एक साल के अंत में, तो ये आपने ब्याज ऐड करके टोटल बना उसमें से पाँच हज़ार दे दिए, तो ये कितना बनेगा आपका बीस हज़ार तीन सौ। अब देखिए बात आती है सेकंड ईयर की, दूसरी साल में वो क्या करेगा भाई इसका दस परसेंट ब्याज बन जाएगा, तो कितना बनेगा आपका दो हज़ार तीस, ठीक है, तो ये ब्याज तो आपने ऐड कर लिया पहले जीरो तीन तीन और बाईस, अब इसमें से वो पाँच हज़ार रुपये फिर वापसी दे देगा, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये उसने वापसी दे दिए, कितने बचे आपके जीरो तीन तीन और बाईस में से पाँच गए तो सत्रह, ठीक है। तो दूसरी साल के अंत में उसके पैसे रह गए थे सत्रह हज़ार तीन सौ तीस। अब बात करेंगे तीसरी साल की, तो तीसरी साल में वो क्या कर रहा है भाई, इसमें इसका दस परसेंट फिर ब्याज लगेगा, इसका दस परसेंट कितना बनेगा सत्रह सौ तैंतीस, ठीक है, तो कितना हो जाएगा तीन और तीन छः, तीन और सात तीन दस और आपका सत्रह और एक अठारह। अब क्योंकि तीन साल दोस्तों पूरी हो ही चुकी है, ठीक है, आपका यहाँ देखिए भाई सत्रह हज़ार तीन सौ तीस, इसमें सत्रह सौ तैंतीस जोड़ेंगे तो ये आपका नौ बनेगा यहाँ, क्योंकि सात तीन दस की जीरो और यहाँ एक हासिल का भी आएगा, तो सत्रह एक अठारह और एक हासिल का उन्नीस, तो उन्नीस हज़ार तिरसठ आपका तीसरे साल के अंत में पाँच हज़ार तो देगा नहीं, क्योंकि तीन साल बाद तो उसका डेट क्लियर ही करना है उसको, तो इतने पैसे देने पड़ेंगे उसको। उन्नीस हज़ार तिरसठ ऑप्शन बी आपका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं।
कह रहा the side the length of the side of a cube is 24 centimetre. कह रहा लेटरल सरफेस एरिया बताइए, तो लेटरल सरफेस एरिया आपका होता है क्यूब का 4 side square, total surface area six A square, lateral surface area four A square, ठीक है। तो यानी कि चौबीस चौबीस पाँच सौ छिहत्तर इंटू में चार, चार छक्के चौबीस, यूनिट डिजिट चार आएगा, एक ही ऑप्शन में तेईस सौ चार आंसर होगा, ठीक है। फिर भी आप देख लीजिए भाई आपका चार छक्के चौबीस, हासिल का दो, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस, चार पंजे बीस और तीन तेईस, तेईस सौ चार आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है एक ट्रायंगल है ABC, the line drawn is parallel to BC intersecting sides AB and AC at point S and T. देखिए पहले जितना बोला है उतना बना लेते हैं भाई, एक त्रिभुज है ए बी सी, ठीक है जी, ए नाम दे देते हैं ए बी सी। अब कह रहा है बी सी के पैरेलल एक लाइन खींची जाती है जो ए बी और ए सी को एस और टी पर काटती है, ठीक है, यही बोला गया है। तो यहाँ देखिए भाई एस और टी पर इस बी सी के पैरेलल एक लाइन खींची गई जो एस और टी पर काटती है, तो ये ये ट्रायंगल और पूरी बड़ी ट्रायंगल आपस में सिमिलर होंगे, थेल्स थ्योरम यहाँ लग जाएगी। अब देखिए आपको ए बी की लेंथ गिवन है 8.3, तो टोटल लेंथ ये गिवन है आपको 8.3। कह रहा है बी सी 16.6 है, कह रहा है बी एस 5.3 है, ठीक है। अब आप देखिए भाई, आप मुझे बता सकते हो ये वाली लेंथ कितनी होगी, 8.3 में से 5.3 जाएगा तो 8 में से 5 गए तो 3 बचेगा, ठीक है। अब आपसे पूछा है what is the length of S T in centimetre, तो यहाँ एस टी, तो यहाँ देखिए पहले दिस अपॉन में टोटल, ठीक है, तो 3 अपॉन में टोटल 8.3 बराबर आपको निकालनी है एस टी अपॉन में ये टोटल कितनी है 16.6। अब आप ध्यान से देखोगे तो ये आपको डबल ही नज़र आ रहा है इसका, ये इसका भाई पॉइंट से पॉइंट कट जाएगा, डबल नज़र आ रहा है। तो यहाँ कितना, ये इससे कितनी बार कटेगा, दो बार, तो दो तिया छः, तो यहाँ से एस टी की जो लेंथ आएगी वो कितनी आएगी, छः सेंटीमीटर। आंसर होगा आपका सिक्स, ऑप्शन ए, ठीक है दोस्तों। देखिए क्या कह रहा है अगले क्वेश्चन में, कह रहा है Puneet bought an AC cost रुपए पैंतालीस हजार, कह रहा है it's it depreciates its value depreciates by twenty percent in the first year and each subsequent year the depreciation is 15% of the value of the beginning of that year. कह रहा है at the end of the third year he sells AC to a customer for रुपए एन, ठीक है जी। तो आपसे ये चार स्टेटमेंट गिवन है, अब देखते हैं भाई क्या पूछा है आपसे, तो इन चार स्टेटमेंट को देखते हैं। देखिए अगर मैं सबसे पहले मेरे लिए एन की वैल्यू, यहां पूछा क्या है एन, ठीक है, आफ्टर यहां देखिए दी प्राइस, यहां अगर आप डी ऑप्शन देखोगे तो प्राइस आफ्टर सेकंड ईयर, और यहां देखोगे तो एक बार आपको इन जो स्टेटमेंट गिवन इन पर निगाह जरूर घुमानी है। Cost price after the first year, देखिए पहली साल में भाई जब उसने खरीदी पैंतालीस हजार उसकी कॉस्ट थी, पहली साल में, पहली साल के बाद 20% का लॉस हुआ है, 20% का भाई इसमें से 20% इसका कितना हो जाएगा, आप कहेंगे भाई 10% पैंतालीस सौ नौ हज़ार, अगर इसमें से आप 9,000 कम कर दोगे तो आपकी कीमत आनी चाहिए 36,000 पहले साल के बाद। तो देखिए आपको क्या गिवन है।
भाई पैंतीस पैंतालीस सौ में से नौ जाएंगे तो छत्तीस आना चाहिए, यहाँ पैंतीस हज़ार गिवन है, तो ये ऑप्शन कट गया। ये मैंने सबसे पहले क्यों चूज किया है, क्योंकि मेरे को दो ऑप्शन में दिख रहा है ये बी, तो ये इसका मतलब जहां बी आ रहा है वो तो आपका आंसर होगा नहीं, तो सी और डी आपके वैसे ही कट गए। ठीक है, अब देखते हैं ए और ए, ए और सी को आपको दोनों चेक करने पड़ेंगे। अगर मैं ए देखता हूं तो लॉस इनकर्ड इज इतना, ठीक है जी। अब आप देखिए भाई पैंतालीस हजार में से पहले साल में पैंतालीस हज़ार कीमत थी शुरुआत में, पहले साल में कीमत कम हुई, बीस परसेंट लॉस हुआ, डेप्रेशिएट कम हुई उस, यानी कि डेप्रेशिएट हुई उसकी कीमत, तो अस्सी परसेंट रहेगी, अस्सी परसेंट का मतलब चार बटे पाँच। अब जो ये है इसका अगले दो सालों में पंद्रह परसेंट का, पंद्रह पंद्रह परसेंट का डेप्रिसिएशन हुआ है, तो इसका मतलब पंद्रह परसेंट का मतलब तीन बटे बीस, पंद्रह परसेंट का मतलब होता है तीन बटे बीस, यानी बीस में तीन का डेप्रिसिएशन हुआ है तो सत्रह बटे बीस उसकी कीमत रह गई। ठीक है, तो सत्रह बटे बीस, सत्रह बटे बीस अगले दो सालों के लिए। ठीक है जी, देखिए आपका एक दो दो जीरो से दो जीरो कट गई और यहाँ पाँच दूनी दस से एक जीरो और कट गई और ये दो से कट गया आपका दो बार। ठीक है, तो ये बना आपका पैंतालीस दूनी नब्बे गुना में सत्रह सत्रह दो सौ नवासी होता है। स्क्वायर आपको कम से कम तीस तक पता होनी चाहिए और पैंतालीस दूनी नब्बे, तो ये कितना आ गया आपका जीरो, नौ नाम इक्यासी आठ, नौ आठ बहत्तर और आठ अस्सी आठ, नौ दूनी अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीस हज़ार दस रहना चाहिए आपका जो जितने में बेचा है उसने एन की वैल्यू। ठीक है, ये कैपिटल एन मान लीजिए, ठीक है, गलती से एन का वो कोई दिक्कत नहीं है, तो एन की वैल्यू छब्बीस हज़ार दस ये बिल्कुल सही है। इसका मतलब ये आपका जिसमें सी आ रहा है वो ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, तो यानी कि इसी में आपका सी बचा है, ये तो ओनली ए है। ठीक है, तो ये भी आपका करेक्ट ही मिलेगा, आपको चेक करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, लॉस इनकर्ड आप देख सकते हो भाई पैंतालीस हज़ार में से ये छब्बीस हज़ार दस घटाएंगे तो लॉस कितने का होगा भाई, इतने में उसने बेचा है, तो यहाँ दो जीरो में से दस जाएगा तो नब्बे बचेगा, लास्ट में यहाँ नब्बे है, आप घटा के देखोगे तो इतना ही आएगा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा रमेश बोरोड रुपये एक लाख बीस हजार इंटरेस्ट फ्री फ्रॉम अमन। ठीक है जी, if he pays back 6.25% of this amount quarterly and has already paid रुपये तीस हजार, then how many months does he need to pay back his loan for the rest of the amount। देखिए दोस्तों भाई एक लाख बीस हजार की अगर मैं बात करता हूं तो कितना कितना वो वापसी पे कर रहा है, तो आप कहेंगे 6.25%। आप इसको ऐसे लिख लीजिए 625 अपॉन में, कि आप फ्रैक्शन में बदलना है, दो जीरो पॉइंट हटाने के लिए और दो जीरो परसेंटेज के लिए, तो आपकी ये चार जीरो से चार जीरो कट जाएंगी, तो गुना कर लीजिए बारह पंजे साठ छः, बारह दून चौबीस और छः तीस, तीन बारह बारह छः बहत्तर और तीन पचहत्तर, यानी कि वो ये देखिए क्वार्टरली पे कर रहा है ये इतने रुपए, तो मैं कहूँगा कि भाई वो हर तीन महीने में कितने पे कर रहा है।
पिछहत्तर सौ। अगर मैं इसको चार से मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो आप कहेंगे एक साल में बारह महीने में कितना पे कर रहा है, तो इसको भी चार से गुना करिए, डेढ़ सौ दूनी तीन सौ यानी कि तीस हज़ार। ठीक है, अब अब यहाँ देखिए, क्योंकि दोस्तों उसके उसके जो टोटल पैसे थे एक लाख बीस हज़ार, उसने तीस पहले ही पे कर दिए थे, तो उसको पे करने हैं जो वो कितने बचे, नब्बे हज़ार। ठीक है, तो आपका यहाँ से इसका तीन गुना करोगे तो नब्बे हज़ार आ जाएगा। ठीक, तो भाई इसका भी तीन गुना कर दीजिए, कितने महीने लगेंगे, थर्टी सिक्स मंथ। आंसर होगा आपका थर्टी सिक्स मंथ, ऑप्शन सी। तो दोस्तों इस तरीके से ये आपके टोटल 25 क्वेश्चंस मैंने बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट्स के साथ आपको सॉल्व करवा दिए हैं इस सेट के, यानी कि आपका मॉक टेस्ट नंबर कितना था ये 26। मैं उम्मीद करूंगा कि आपको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी मिली होगी। अगर देखिए दोस्तों, मैं ज़्यादा अपना एडवर्टाइजमेंट करता नहीं हूँ, मैं लास्ट में बोलता हूँ आपसे, अगर आपको मेरे एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं, मेरी मेहनत आपको कुछ लग रही है कि हाँ आपके लिए हेल्पफुल है, तो लाइक का बटन जरूर दबाइए। आप देखते टाइम देखिए लाइक बहुत कम आते हैं, देखते हैं तो लाइक दबाने में क्या जाता है। और चैनल को सब्सक्राइब करिए चैनल पर नए हो, और हाँ अपने दोस्तों में शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो सके। और हाँ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा दोस्तों। ठीक है, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए। Thank you so much.